हेलो, गुड यूनिंग दोस्तों, 18 दिसंबर 2018 की डेली प्रिलिम्स MCQ स्रीज में आपका स्वागत है, तो चलते हैं आज की मारी क्यूशन डिसकसिन की दरफ पहला क्यूशन है, वो है कि रिसेंटली एक नहीं परजाती पाएगी है, किसकी वो दी गए आपे प्लानो नोसुस इंडिकॉस, यह किसकी परजाती भी रिसेंटली न्यूज में थी जो की खोजी गई है, तो आपको बताना है, पहला उप्शन आपकी सामने पिगी होग, दू दूसरा सार्क, तीसरा में परजोता है शिपकली, तो देखो हम बात करें, यह है भी इसेंटली लाष्ट महीने के करेंट फेर में था, कि प्लानो नोसुस जो इंडिकॉस है, वो सारक की ने एक स्पेसिज है, जो की इंडियन ओसियन में डिस्कोवर है, वो की गई है, तो इ नेक्स ओ आर्टिकल है, वो है ग्रीन हाउस गेस के बारे में, क्यूसरा है कि ग्रीन हाउस गेसों में वर्दी का अर्थ पर्थ्वी दवरा असोसित गर्मी में वर्दी हुई है, उस अतरिक गर्मी की परसेंटेज उम्र महसागरों दवरा असोसित कर दी गई है, या आप ब पता है कि जो टेंपरेजर है इन्वार्मेंट का वह बढ़ा है तो उसकी जो मेक्सम जो गर्मी है वो कितनी एपजोग की गई है यहां पर पूझी के कि महासागरों के द्वारा तो देखें उसका अंशर होगा यहां पर डी 90% क्योंकि आपको पता है कि हमारी एर्थ है इसके लाड़ स्धीन द्वारा अंशर है और उसके साथ इक गलेशर पिंगलता और हम देख सकते हैं कि जो ओसी लेवल है वो दीधरीधे बढ़ रहा है तो यह किसीत की सहरे और की नेंश को marine pollution को निपटने के लिए है कहाँ पे west pacific ocean में मतलब west pacific ocean में marine pollution से marine production से निपटने के लिए anaerobic invention आई दूसरा statement यह है कि Honolulu जो strategy है वो basically marine जो कच्रा है उसको खतम करने के लिए तो देखो आपको यहाँ पे बताऊं इसने पुचा कि choose the right option second option देखो बिल्कुल सही है यहाँ पे कि Honolulu जो strategy है वो basically marine जो परदूसन है marine जो pollutant है कच्रा है उससे निपटने के लिए है पहला statement यहाँ पे गलत है क्यों क्योंकि Nairobi convention है वो basically west pacific ocean के लिए नहीं है यह है हिंद मासागर के लिए तो इसलिए पहला statement यहाँ पे गलत है वो दूसरा statement सही है next question हो है भारत में e-waste के बारे में कविचार कीजिए पहला statement आपके सामने कि भारत है वो e-waste का सबसे बड़ा producer है दूसरा statement यह है कि केवल समुदरी प्रयावन को है वो e-waste नुकसान पहुंचाता है मतलब जो e-waste है वो समुदरी प्रयावन को है marine जो environment है उसी को नुकसान पहुंचाता है देखो यहाँ पे एक word है केवल यह आप देखेगी केवल समुदरी को यहाँ पे तो आप इस पे focus कीजिए कि यह गलत है सही है तो देखो हम इसके बात करें तो obviously दूसरा statement है वो गलत हो जाता है क्योंकि केवल marine जो environment उसी को effect नहीं करता है इसके साथ ही जो हमार own environment है जो land level है उस पे भी effect है वो basically डालता है तो B तो यहाँ पे गलत हो गया अब बात बची पहले के बारे में तो इसको आपको Google पे search करना आपको study करके बताना है कि भारत है वो e-waste का सबसे बड़ा producer है या नहीं है e-waste का मतलब है electronic waste जो कि आपको पता है पुराने बेकाज जो कच्रेग मोबाल होते है computer बगरा होते है टीवी, computer जो भी इस तरह गया electronics item है उनको basically e-waste में count है वो किया जाता है उसमें lead भी होता है cadmium भी होता है barium भी होता है और यहाँ पर beryllium भी होता है यह चारो चीज़े होती है तो इसलिए इसका option होतेगा A, A, B, C, D, A, 1, 2, 3, 4 चारो इसके option सही है चलते हैं next question की तरफ एक चीज़ आपको बता दूँ कि यह चारो ही चीज़े है lead है, cadmium है, beryllium है और barium है यह चारो ही basically काफी pollutant होते है और यह काफी जदा side effect है वो भी होते है बट यह जो semiconductor या आप एक तरी किसी mobile जो device वगरा बनते हैं उनमें इसका भहती कम मात्रा में use होता है तो यह चीज़ हमें थोड़ा पता होना चीज़े कि इनका use हो basically होता का है next question है उसमें आपको दो statement दिये गए है पहला statement है कि जील के लिए nitrogen जोड के लिए uterification हो सकता है दूसरा statement यह दिया गया है कि एक uterific परिस्तिति की तंतर पोधों और जानूरों के विश्तर स्रंखला का समर्थन करता है देखो आपको पता है कि जील का पानी से यह मानलों जील है इसमें पानी है यह पानी और अगर इसके अंदर nitrogen की मात्रा बढ़ जाती है इसका मतलब क्या हो गया इसके अंदर nitrogen भो जाता हो गया आपको पता है कि पोधो की growth के लिए nitrogen important होता है अब uterification का मतलब यह होता है कि पानी के अंदर nitrogen की मात्रा जाता हो जाएगी इसमें ammonia आगरी है या फिर जील में गंदा पानी डाला जा रहा है solid waste वगरा डाला जा रहा है मलमूत तरीतियादी तो उसके जील में nitrogen जो element है उनकी मात्रा बढ़ जाएगी इसका मतलब जील हो यूट्रिफिकेशन हो जाएगी अब इसका देखू result क्या होगा कि यहाँ पे जील के अंदर जो पेड़ पोधे होंगे न सेवाल वगरा उनकी growth बहुँ जादा होने लग जाएगी जैसे कि जो यहाँ पे तरह तरह जलकुम भी वगरा होते हैं वो बढ़ने लग जाएगी तो यह पूरी जील को उपर से cover कर लेंगे अब आप खुद देखिए अगर यह पूरी जील को cover कर रहे हैं तो इसका मलब पानी के तो नीचे जानवर रहेंगे जल्य जानवर उनको oxygen नहीं मिल पाएगी उनको sunlight नहीं मिलेगी तो होगा क्या कि पानी के नीचे जल्य जीव है या जो पानी के नीचे की जो biodiversity है वो तो खतम हो जाएगी तो इसलिए utrophication होता है तो पेड़ पोधो की growth बहुँ जादा होती है बट उसके नीचे बहुँ ज़दा पारिष्टी की तंदर का नुकसान है वो होता है तो इसलिए पहला option तो यहाँ पे बिल्कुल सही है और दूसरा statement क्या कहा रहा है कि utrophication है वो बेसिकली पोधो और जानुरों की विष्टर स्रंकला का समर्थन करता है तो जी यह statement है यह गलत है यहाँ पे तो इसका मतलब A सही है और R गलत है तो इस तरीक से पहला option इसका सही है वो यहाँ पे हो जाएगा नेक्स्ट क्यूशन है वो है जैसे सबसे कम effective हो हमारे climate change पर पढ़ता है पर अब इनमें से कौन सी गयाशा जिसका सबसे कम effective हो climate change पर पढ़ रहा है नेक्स्ट क्यूशन है वो है basically दो statement दिये गए है पहला statement दिया गए है कि जो plastic waste होता है उससे जो fuel generate होता है उसको green fuel कहते है दूसरा statement यह है कि जो fertilizer industry है वो basically gypsum को produce है वो करती है तो देखो बिल्कुल सही है दूसरा statement हम बात करें कि fertilizer industry है उसमें gypsum है वो produce होता है second पहला statement के आसूर यहाँ पहला statement दिया गया है कि plastic waste हो fuel generate होता है उसको green fuel कहते हैं और दूसरा दोनो statement इसके सही है next question है यह आपके लिए homework है question ही यह है कि find the correct match आपको चार option दिया गया है और match the following में आपको इनको बताना कि कौन सा सही है और आपको सही answer भी comment box में बताना है कि कौन सा किस से match होगा पहला यहाँ पे दिया गया है महोगनी इसके सामने दिया गया है आपको tropical deciduous forest यानि की ocean कटी बंदिये परणपाती बन दूसरा दिया गया है बबूल बबूल को आपको बताय गया है यहाँ पे tropical evergreen forest यानि की ocean कटी बंदिये सदा भार forest तीसरा दिया गया है यहाँ पे देवदार देवदार के सामने option दिया गया आपको tropical rainforest यानि कि उसन कर्टे में दिये सदा भारफोन चोथा दिया गया आपके सामने care जिसका यहाँ पे दिया गया है कि कांटेदार जाडियां तो देखो आप बताए इसके बारे में कि कौन सा statement यहाँ पे या कौन सा option है वो आपके सामने सही है तो देखो यह तो थी आजगी हमारे questions तो आपको कैसे लगे इस वीडियो के बारे में आप comment box में जुरू बताएं और वीडियो को जड़ ज़़ ज़़ से like करें और share करें तो फिलाल की discussion में इतना ही है तो thank you thank you very much for discussion